यही माचल परदेश पुब्लिक सर्विस कमिशन का करंट अफेर का पार्ट 18 होगा और आज के लेक्चर में हम एकॉनुमिक सर्वे दो हजार तेहीस को डिस्कस करेंगे मैंने इस से पहले दो लेक्चर जो है इकॉनुमिक सर्वे के करंट अफेर में इंकलूड किये थे और यह तीसरा होगा तो यहां पर देख लिए थे कि कैसे पूछे गए थे आयोगन के स्ट्राइप को कौशन पूछा था देखिए यह दो हजार तेहीस का कोशन था तो यहां पर आयोगन सिंपल सा कोशन था यह जो आप इसका जो कांचा है वो आज देखाऊगे तूवर्स इट्स जर्जनी तू विकम फुल स्टेट वाट इस दा करेक्ट अवाउट हिमाचल प्रदेश दिये हम पर हिमाचल लिखाऊ है इट विकेम चीप कमिशनर्स प्रोविंस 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 इन 1948 और इट विक विकार इन 1946 तो अगर आपको यह कोशन आता है तो आप इसको अधरन कर सकते हो अधरवाइस लेक्टर के बाद यह अप इसको अधार्मिस कर सकते हो अभी यह कोशन ऑर चारो कि चारो अलग ज़र से लिया है वही भी एक स्टेटमेंट गुलान यहां पर गया है Global FinTech Conference यह गया है तिरपुरा से उठाया गया है और यह गया है रोहित सर्मा क्रिक्ट से उठा लिया और यह गया District Disability Rehabilitation Center तो यह जो statement है अलग अलग जग से उठाये गया है तो यह बताता है कि आपको तो यह बहुत जरूरी होता है कि आप question को भी कभी क्या होता है कि बन लाइनर के question होते है उठा लेगा और डाल देगा जैसे कि हम आज question देखेंगे तो यह इसका हिंदी बर्जन है और देखें इसका record था तो यहां वह क्या है कि एलांग तो इन्द्या सफर्स्ट स्कीम फॉर गवर्मेंट स्कूल स्टूरेंट्स यह यहां से उठाय और यह यह बंक से उठाया देखेंगे अध्स इसरी आर्बिया जो प्रॉंक्ट करेंटिभ एक्सट्य आपको पॉलोसी पोज परता है तो यह त सब्सक्राइब कर दिया है और अगर आपको बहुत सारी के बारे नहीं बता तो तो दिखिए फिर मुस्किल होता है यह इसका हिंदी बढ़ जाने है ने जाने हम आगर नाविक सर्वे हैं अश्र क है जो यह सर्वे का सब्सक्राइब कर देख सकते हो और थोड़ी सी चीजये यह और अलग लेगी तो यह पुड़ा एक इन तो तो अगर आपको एजूकेशन पर लिखना हो तो प्री के अंदर नहीं आई गाई अगर में एजूकेशन पर लिखना हो तो आप लिख सकते हैं अब यह आता है कि मचल पूर्देश के बारे में कि हमाचल पूर्देश कुछ रिलेटेड फैक्ट हो चाहिए आपको पता होने चाहिए जब देश आजाद होगा 1947 में तो चीप कमिशनर प्रोविंसस ऑप तो हिमाचल पूर्देश को और गनाइज किया गया नाइटीन फॉर्टी देट पता होनी चाहिए यह कुछ जो अलग से एकदम स्टेट और होते है जो कुछ देखो जो विडियेस राज था उसके इंदर डो टाइप के जो जो कलॉनी थी एक तो जहांकर उसके चीप कमिशनर होते थे और एक वहांपर रोड डिरेक्ली राज करते थे तो यहां मिधिक रेक्ली करते और उनकी इ तो इंडिया को इसको इमाचर प्रदेश को आजादी के बाद में जो है चीफ कमिशनर का प्रोविंसस उसके बेस पर इसको अधार बने वने पर सेट अप किया गया तो मनलब यह बोल सकते हूं कि इस पहला चीफ कमिशनर थे यहां पर और यह 1948 में बनाए गया उसके बाद में बहुता है फिर क्योंकि नहीं कि देस आ जाद होगा तो देस आ जाद होने के बाद देस आ जाद फिर में होगा फिर क्या होगा है जब यह कि उसको C category की स्टेट में रख गए ऐसा रखे गया तो तीन केटेगरी में स्टेट को ओर्गनाइज किए गया तो हिमाचर प्रतिया विलासपुर को 1954 के अंदर हिमाचल पुरदेश के अंदर मर्ज कर दिया गया और हिमाचल पुरदेश को 1956 के अंदर यह बहुत जरूरी है यूरेन टेरेट्री बनाए गया तो पहला क्या था लेगी पहला यह चीफ कमिशनल प्रविंसस था और उसके बाद में के इसको नाइंटिकरी सी इस को रखा गया उनिज सब्यासमद उसके बाद में क्या हुआ जिस नितान के पंजाब का बहुत सारे पार्ट हिमाचल प्रदेश के अंदर मर्ज कर दिये गए। matakra जो पंजाब के बहुत सारे पार्ट हिमाचल प्रदेस मर्ज कर दिये गए। और यह याद करने की जरूरत नहीं है बस डेट याद कर लेना सिक्वेंस क्रोनोगोजी याद कर लेना उसके बाद मां 18 दिसंबर 1970 जो हिमाचल पुर्देश हिमाचल पुर्देश एक्ट पास किया गया पार्लिमेंट के थूप और 25 जनबरी 1971 को हिमाचल को फुल फ्लेज स्टेट का दरजा दिया और अब जब यह बना था 1971 गेंट तर तो अठार्मी नंबर था यह स्टेट तो अब देखते हैं यहां को पूछा था आयो जवाब लेते कि इट बिकेम चीप कमिशनर्स प्रोविंसस इन 1940 यह बिल्कु सही बात मैंना आपको यहां पर देखें मैंना पहला ही वाला आपको स्टेट्मेंट बताया था यह लिखा हुआ है आपने इंडिपेंडेंटेंसी कमिशनर्स प्रोविंसस और हिमाचल प्रदेश बार और और स्टेट्री इसिक में इसको ज्रीओंma लिखें है थृषटी और मोर्स के इसको इसको अनटिक्टी बना दिया गाहा थे थे थी आयर दो सरा स्टेथ метमेंट भी या परन भी ठीग है प्री खिल लए चीड juste गिए निचना सब्सक्रिए आप था तो यह लास्ट वाला कि यह ते रखा है 1929 जन्वरी 1971 को इसको फुल खैद का दर्जा मिल चुका था ठीक है और यह याद रखना है जो पहले जो जो चीप इनिस्टर थे वो कौन थे डाक्टर यसन सिंग ठीक है तो यह कोईशन जो है काफी बढ़ाई की है तो काफी कोईशन वाएशन है तो और यूज सब्सक्वा सब्सक्राइब कोई और शाम संसल जाता है तो लोई पर दो फिर एक परनिये सही कुछ सार्ज जाता है यह सब्सक्राइब अब यहां पर बात करते हैं कि हमाचल प्रदेश के बारे में तो उसका थोड़ा सा एजूगेशन के बारे मों पता हो नहीं है पूचे गए हैं जैसे मैंना एकॉनमिक सर्वें कुसमा सेंसस की स्रीज का मैंना से तीन चार मैंना लेक्टर अप्लोड करें तो उसमें पिछन साल के क्वेशन भी मैंना सॉल कराए है कि किस टाइप के क्वेशन आयोग जो है पूच रहा है अब लेके यूनियन नहां बागी है अचीविंग फुल स्टेट हूट को फुल स्टेट हूट का दर्जा दिया गया है तो उस टेम पर जो लिट्रेसी रेट था कि कितना खराब था बहुत जाद खराब रहता है और इवन हमाचल प्रदेश का लिट्रेसी रेट बहुत अच्छा है अभी फिर उसके बाद में रहता है 86 Constitutional Amendment Act होता है दो हजार दो के अंदर ये सिक्रेसी आद रखना और इसमें एक आर्टिकल देखिए मैंने को पोश्यन उठाया नहीं एक स्टेट्मेंन यहां से उठाया था उसमें ये वह लगाया था कि 86 Constitutional Amendment के वह दो हजार दो में हुआ था उसके अंदर एक आर्टिकल एड ये आर्टिकल एड गया था 1816 Constitutional Amendment Act के अंदर तो इस Act के अंदर क्या बलगा है वह फिरी एजुकेशन देगे हैं किनको फिरी एजुकेशन देगे हैं किनको फिरी एंड कंपसरी एजुकेशन चैसर चोदो साल के बच्चों ठीक है उसके बाद मों राइट तो एजुकेशन आया 2009 के अंदर तो राइट टू एजुकेशन एक्ट जो था था वो एक्शुलिए को इंप्लेमेंट करने की यह के कदम था ठीक है तो इसके अंदर रिसीप फिरी एंड कंपसरी एजुकेशन यह यहां पर आलिमेंटरी स्कूली तो यह याद रखना है इलिमेंटरी स्कूल इसके राइट टू एजुकेशन एक्ट आया 2009 कंपल से नहीं मैं एदाफ हा रही है यह से कुशन मैंने आपको बहुत सारे कुशन सौल को है करन अपेर हो इस टाइप पर पूछ सकता है वह हम बात करते है कि यह अगर हम उसकी बात करें दो बजार 11 के संसस के अकॉर्डिंग हिमाचल परदेश का लिट्रेसी रेट है 82.80% मतलब 83 ही लगा रहा है 83 ही लगा रहा चलो छोड़ो यह तो हमको exactly याद रखना है क्योंकि कोशन पूछा भी गया है इस पर जो की 0.88% परसंट जादा है जो नेशनल का अवरेज लिट्रेसी रेट है तो यह बहुँ जरूरी ह हिमाचल परदेश सचों मतलब पॉबूलेशन कमा और कनेक्टिविटी का एक इसू है लेकिन लोग बहुत मंदार अभी मैं उसको पढ़ रहा था क्राइम सबसे जादा क्राइम जो हिमाचल परदेश के लिए बहुत कम क्राइम है तो मतलब है ऐसा नहीं कि क्राइम मतलब यहां पर यह सारी चीजे कंट्रोल में होगी है लेकिन अब बात करते हैं और और बहुत कम हुआ है माचल परदेश के लिए बहुत जादा करप्शन हुआ है यहां दो बहुत करप्शन है जो अब देखिए जो मेल का लिट्रेसी रेट कितना है अब देखिए यहां प और यह बात याद रखना जो यह National Family Health Survey पांच जो कंड़ किया था 2019-21 के बीच पर उसके according हिवाचल प्रदेश का लिट्रेशी रेट 93.33% हो गया यह की statement ला सकता है भाई यह बहुत important statement है जिसमें male का 94 हो गया है और female का देखे कितनी बड़ी चलांग लगाई इसने कि 2001 सेंसस के अकॉर्डिंग मेल का कितना था मेल का था 89.53 और अब 2000 जो यह National Family Health Survey हो आता को उसके हिसाब सब 93 है तो इसमें बहुत जादा और 2011 के सेंसस के अकॉर्डिंग female का लिट्रेशी रेट कितना था 75 था 75.93 मतलब 70 60 समझो और अब कितना हो गया देखो 93 कितना हो गया स्वारी यह 93 नहीं 91 91 आप देखो किती लगी शलांग लगी है 96 के अबाउट सो सीधर 91 बहुत जादा बढ़ा है चार यह बहुत जादा बढ़ा है हिमाचल कुर्देश का लिट्रेशी डेट फीवियल का इसके हिसाब यह ऑफिशियल डेटा है यह इसको जो बनाया गया है बहुत अच्छे प्रोफेसर बनाते हैं समझ्या को एना अगर अनत्तु खेरा नहीं हो बहुत बढ़कर जो भारस सरकार के डोकुमेंट पढ़ते हैं तो उससो यह डेटा उठाए गया होना तो मैंना आप एकॉनमिक सर्वेसर उठाया है आप एलिमेंटरी के बारे में बात कर लेते हैं तो इसलिए आपको डेटा पता होना चाहिए क्योंकि वह कोश्चन फ्रेम कर सकता है कि वह यह ऐसा क्योंकर सकता है एक सब्सक्राइब कर सकता है नेशनल अगॉर्डिक टुदा और नेशनल फैबली हेल्थ सर्वे फाइल त्युसक्ता सब्सक्राइब फ़्सक्राइब दोसे सब्सक्राइब मज इसे इन इंडेटरेसी में फuksस दटार केपा सब्सक्राइब अब अलिमेंटर एजुकेशन के बारे में बात कर लेते हैं कि अगर प्री स्कूलिंग के बात करें तो टोटल कितने हैं हमारे हिमाचल पृद्धेस के इंदर 10,370 जो प्राइमरी स्कूल है और मिटली स्कूल कितने 1850 अगर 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 थेको अगर आप एक बात बदाता हूं कि जो रहने का जैसे मालोई प्लेन एरिया है और हिमाचल पृद्धेस यहां पाड़ी एरिया मालता है यह इदर उत्राखंड हो गया तो अगर आप देखो तो अगर कनेक्टिविटी इसू जैसे कि उत्राखंड है UK हो गया और इस से लगा हुआ है हिमाचल HP तो यह है UUP हो अगर सरकार चाहे तो मतलब लोग चाहते नहीं और दूसरा हिमाचल प्रदीर हो सर्विस सेंटर को जो सर्विस सेंटर को सर्विस के जो ओफिस होते हैं उनको यहां जैसे हिमाचल लोग के बहुत सारे बड़े साहर हो गया है वहाँ पर आप कंपण्यों को सीप्रसेट्प् प्रॉब्लम यह है कि एक तो जो पॉलोटिक्स होती है यहां पर यह सेंटर इतने डवलप नहीं होगा है पॉपुलेशन सारी कहा बढ़ती है इधर दिल्ली को बगरी है दिल्ली में है क्या सा जो जंट तो कुछ नहीं है दिल्ली में बस हुआ मचा रखा है दिल्ली में जिसकी मज़े से क्या है सारे लोग यहीं पर आते हैं कंपणी यहीं पर आते हैं दर यहां पर रहने के लिए एंबारोमेंट मंतर एक बन गोवर है यहां पर कोई आप किसी भी जोग्रोफर से पूछ लो किसी सब भी पूछ लो यह तो बहुत बेगार एक लेकिन जब्रदर्थ यहां पर पोलोट्विक्शन और यह माइंसेट अचा बना दिया कि दिल्ली चलो दिल्ली चलो तो यह इस्तोरिकली भी है कि उसका एक रिज़न तो यह सरकार की नाकाम है अभी नाव मत्व सरकारों की पॉलोटीशन और जो भी जिनको छोड़ो कुछ नी कहते तो इसकी बज़े से बढ़िए जो स्टेट जो ही एडिया में उनका डवलप्मेंट नी हो रहा है तो यह याद रखना है यहां पर हिमाचल प्रदेश के अंदर कितना इलिमेंटरी स्कूल और प्रॉब्लम क्या है कि आपको में में लिखने काम आएगा कि जो सबसे बड़ी दिक्कत क्या है एक तो स्कूल में टीचर की सौटेजर ना बढ़ दो जो इसकी टीचर उनकी सौटेजर पढ़ाने के लिए क्या है मैं बताता हूँ अभी वह त पmore किताब उठाली तो 80% कहीं नीच यह तो अब लेकिन ऊवसको नहीं है उसको जूर्चम यह लड़के हो गए उसकता मारे की तो यह दितर son सब्जेक्ट लेकर तो उनके बन गए हो आपर 80 परसेंट तो मतलब ऐसी कट-off निकलती है तो हो गया गाम बस बन गया तो प्राइमरी टीचर लेकिन पढ़ाने जब जाएगा कोई लड़का होगा तो सुट्टा मार रहा होगा कई इस सुट्टा मार रहा होगा पढ़ाना अब बात करते हैं सेंटर सेंटर के अंदर यहें बन आप देटा रहा है तो अब बात करते हैं नहीं करते हैं अगर किसी नहीं को तो यह जो प्राइवेट इतनी पैसे लिए इतनी फीज बढ़ारत की श्कूल की यह प्राइबेट सेक्टर ना हो ना यह जितने बंदे आयम समें बैठे रहते हैं आयाटी में निकलते ना वो और आयाटी में बड़े-बड़े स्टार्टप बड़े-बड़े कंपनियों बजाते हैं वो कहीं नहीं जा असा रिपोड के अंदर हमको पढ़ना ही नहीं आता हुआ है इंग्लीज पढ़ने नहीं आती है मतलब एड्यूगेशन के माम लेंगे तो यह गवर्मेंट स्कूल करते हैं लेकिन एक साइड आप जो है फिर क्लास वाले बच्चे को बठादो एक साइड जो इसको सकार्य स् प्राइबेट वाला ऐसी फर्राटे वाली इंग्लीज पढ़ेगा बोलेगा और ऐसे अच्छे सा सम्सॉल करेगा लेकिन जो फिप क्लास के बच्चे सरकारी स्कूल है तो उसको पढ़ना भी नहीं है एक लाई में नहीं पढ़ सकता है इंग्लीज को लिग भी नहीं सकता है यहां पर कुलने के लिए जा रहा है यहां यहां पर मेगाले मेगाले में स्टेट्मेंट उखा सकता है एक बन नाइनर कोश्चन है ऐसा नहीं कि बहुत जादे मैं आपको दिखा दिया भारत भी देखिए यह OS क्या है देखिए यह एक ऑपरेटिंग सिस्टम है इंडिया का इंडिजेनियस भी ओपरेटिंग सिस्टम में जो मवाइल के अंदर यू नहीं है यह जे एनके जमूर कस्मील प्राइशन प्राइवेट लिमिटेड यह इसको बनाया है डवलप किया है और इसको भारत सपा फंड करती है यह जो डिबार्टमेंट ऑप दा साइंस अं टेकन इसको फंड करता है यह जो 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 यह जो यह जो यह जो यह जो यह जो लिखा जाएगा ऐसा और दिखें का फूली डिजिटर वैंकि सिस्टम किया जो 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 बहुत जाएंगे जो जो यह जो जो अटेटी के अंदर नहीं आएगे आपको भरजगाने वाली है तो इनन नहीं कितना फंड एलोटा किया था यह जो यह जो यह जो जो यह जो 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 फंड एलोकेट किया है जिस में सब्सक्राइब अब फायते लेखते हैं क्या फायते हैं को एक तो सिंपल सी बात है जो है जो अपर्चुमीटी बढ़ेगी ठीक है तो आपको सरकारी नौकरी के वेशिस पर आप्यार किसी कुछ थे लेता हैं मतलब सरकारी नौकरी किया है सर्कारी नौकरी और हम सारा इयकारी थी आप अदॉर करो ठीक है क्या न क्यांतर ओब आपको जमें इसोगहिस थो ऊलो की स relatively होते लकिन वह अदूस के लिए ड्रकॉल्स करकर करकर कर करोब नो के सान्डी आते हैं अगर यह न िमांदारी से काम करें एंन इन पजा दो उन फ़ाथ हो सद्दित क्था रहा कि मेरे पास टने उतने मत्रॉज नमर भू को बहुंष क करierte बहुत से लोग हो सभा जो है वे स्याइपैस, सारे क्रफ्ट हैं, यह 1.500 या कितने भी निकलनें, वे सारे के सारे इसके इसके इंदर हाडली 10 ऐसे होंगे, वाद रभाइन यह सब करप्पिशन होते हैं, अदर कुछ टाइम के बाद इंटर्वीं के इन्टर्वीं कि होते हैं, यह करेंगे फलाना करेंगे पर बात में पर टेबल के ऊपर से नीचे दो करते हैं और उनके सबसे बड़ी प्रावब्लम क्या इन इस आई-पिस को भरस सरकार गवर्मेंट ऑप इंडिया प्रोठक करती है कि इनका कुछ नहीं होता है तो यह सबसे बड़ी सजा है कि इनका कुछ नहीं होता है। तो यह बड़ी समस्य है भारत सरकार इनको बचा करती है इनके उपर जड़ा से भी आज नहीं आने वाली है चाहिए कितना भी करप्षिन करने कोई भी लेना दे को अभी क्या होता है इलेक्शन होते हैं जन्नल पता हुआ ही कितनी जमीन है कहां खरीता है कितना पैसा बैंक में दोमेन में आता ही नहीं है तो बहुत पैसा हो इवांदारों को हटा रहा हूं यहां पर उस आले जो सभी दो नंबर के करप्ट करकर पैसा कमा रहे हैं दो नंबर अपर बहुत सारे तो इस साथ है को आईडोजन ग्रीन इडोजन से क्या होगा एक तो कटिंग टेक्नोलोजी दोह सब्क्राइब क्याँ तो हम गएंडोर ही तो कॉंड ही कभाष्च सब्सक्uld dachte की घ punk को मैं हमना प्रिपार शवर पर ही जायगा और फोशे को सब्सक्राइब की बाडप घाम ओगा है हम अपनी जो इंडस्टी है उसको डिकारवनाइजेशन करवाएंगे तो यह पॉइंट आप महीड में भी लिख सकते हो अगर कहीं ग्रीन हाइड्रोजन से रिलेड़ कोशन आते है तो यहां बर यह और तो कुछ आगर है नहीं इतना यह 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 याद नहीं तो यह कोई जर आपको पता होने चाहिए और यह बाकी पता हो यह ना पता हो सो कोई मुद्धा में तो हम अपना लेक्चर यहीं स्वाब करते हैं मिलते हैं लेक्चर में नहीं कोशन के शाहत झाला कैंवा और यहीं स्वाबर का यह हैं उला कस अता हैं बहां कोशने को hell यह सिर यह कोशने करते हैं तो क कम दो कियो हैं गडह में अेतना प्राफने क्वाबर कषने इतना हे देशनद़ से प्लिठ Dなसे decides यह देता हैं टõँलो हैं तो कि अआले था